दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का एक बार फिर से हमारे येट्यूब चैनल पर दोस्तों विज्ञान ने पूरी तरह से दावा कर दिया है कि सुबा उठते ही औरतों की ये एक चीज ना देखें पूरा परिबार हो जाता है भिकारी किस परकार से आईए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों किरपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्यूंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं और रोजाना इसी परकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को फिरी में सब्सक्राइब करके वेल आइकान को प्रेस कीजिए अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों हर किसे की रूह काप जाती है जब सुबा उठते ही मिलते हैं ये पांच संकेत इसलिए सुबा उठते ही महिलाओ की ये चीजें कभी नहीं देखनी चाहिए नहीं तो दिन क्या आपका पूरा साल भी बरबाद हो सकता है और छा जाती है मनुसियत दोस्तों हर सुबा ब्यक्त के लिए एक नया सबेरा लेकर आती है हर सुबा ब्यक्त में नया उमंग और नया जोश रहता है दोस्तों सास्त्रों में भी बताया गया है अगर दिन की शुरुआत सही तरीके से की जाए तो पूरा दिन अच्छा बितता है और वहीं अगर दिन की शुरुआत में कुछ अशुब चीजों का दर्सन किया जाए तो पूरा दिन खराब बीटता है और पूरा दिन बरबाद हो जाता है यहां तक के आने वाला समय भी नश्ठ हो जाता है दोस्तों ऐसे में ब्यक्त के उपर मनुसियत छा जाती है जिसके कारणबा कभी भी दुबारा तरक्की नहीं कर पाता है वलके दलदल में फस्ता चला जाता है दोस्तों इसलिए आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से पाँच ऐसी रहसमेई चीजों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें आपको सुबा उठते ही कभी नहीं देखना चाहिए नहीं तो आपकी पूरी जिंदगी में वीराना सा चा सकता है तो दोस्तों आईए जानते हैं उन चीजों के बारे में दोस्तों नंबर एक सास्तरों में इस फश्ट बताया गया है कि सुबा किसी घमंडी ब्यक्ति को या फिर चरित्रीन अवरत को कभी नहीं देखना चाहिए ऐसा माना जाता है इन लोगों के सुबा सुबा दर्शन करना मनुसियत चाने के बराबर होता है दोस्तों इसलिए ऐसा करने से बचीं और हो सके तो सुबा सुबा माबाप और भगवान के दर्शन करें ऐसा करने से पूरा दिन अच्छा बीते गा और हर कारे में सफलता मिलेगी दोस्तों नमबर दो है विग्यानिकों के अनुसार इस बात को पूरी दुनिया मानती है कि सुबा उड़ते ही शीशा नहीं देखना चाहिए इसके अलावा टूटा हुआ शीशा नहीं देखना चाहिए अगर आप शीशे में अपना चेहरा देखेंगे तो इससे दाबा किया गया है कि ब्यक्ति कंगाल हो सकता है क्यूंके सुबा की पहली शुरुआत में सीशे में आईने में नकारातमक उर्जा होती है इसलिए जब आप सबसे पहले आईने को देखते हैं तो वा नकारात्मक उर्जा आपके अंदर प्रवेश कर जाती है जिसके कारण आपके अंदर मौझूद सकारात्मक उर्जा का नाश हो जाता है और आपके हर कारे में बाधा मैसूस होती है और आपका कोई भीकार सफलता पूरुबक नहीं बन पाता है इसलिए आप सुबा उठते ही आईना देखने से बचें दोस्तों नमबर तीन ऐसा माना जाता है कि सुबा उठते ही उल्टी हुई चपल मकडी का जाल या फिर धारदार चीजों को देखने से ब्यक्त बीमार पड़ जाता है और पूरे दिन उसके उपर नकार आत्मा कूर्जा हावी रहती है इसलिए आप ऐसा करने से बचें दोस्तों नमबर चार है सुबा उठते ही खाली बरतन या खाली बटुआ लगबक सभी चीजों खाली देखने पर काम्याबी आप से रूट जाती है इसलिए आप ऐसी चीजों को देखने से बचें और दोस्तों नमबर पांच आखिरी पॉइंट ये है सुबा उठते ही कभी भी लडाई जगडे ना देखी लडाई देखने पर घर में गरीबी आती है और ना ही किसी को सुबा उड़ते ही अपशब्द कहें इसलिए आप अपने दिन की शुरुआत मीठे बोलों से करें ऐसा करने से आपको काम्यावी अवश्य ही मिलेगी तो दोस्तों अगर आपको या वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के बटन पर किलिक जरूर करें ताके आपको मिलते रहें नए नए वीडियो सबसे पहले चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक आप रहिए इस्टे मोटिवेट इस्टे फेरलेस जैहिंद